स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखिएगा एसबीआई का एटीएम पिन जनरेशन कैसे करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको चाहिए अकाउंट नंबर और एक चाहिए आपका फ़ोन नंबर जो अकाउंट से अटैच हो। तो सबसे पहले कोई भी आप एटीएम पे आ जाएंगे, उसके बाद एंटर होने के बाद इस देखिए एटीएम में जो है कैश नहीं है बोल रहा है, कोई बात नहीं है, आपको एटीएम को इंसर्ट करना है। तो एटीएम हम अंदर एटीएम कार्ड डाल दिए, तो यहाँ पर लिख रहा है this ATM जो है can not, मतलब यहाँ पर कैश नहीं है, तो हम यहाँ पर कोई बात नहीं, यस कर दिए, ठीक है। आगे देखिए बोल रहा है your transaction is being proceed wait, यहाँ पे वेट करना है आपको। तो लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए तो अंग्रेजी या इंग्लिश कर दीजिए। उसके बाद देखिए बैंकिंग और पिन जनरेशन दो आएगा, तो आपको पिन जनरेशन सबसे पहले करना है, ठीक है। फिर बोल रहा है please enter your account number, यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है, तो अकाउंट नंबर मैं हाथ पे ही लिख लिया हूँ क्योंकि इसी फ़ोन नंबर पे आएगा। तो यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ अकाउंट नंबर। पहले अकाउंट नंबर डालना है, फिर आपका फ़ोन नंबर मांगेगा, ठीक है। फिर वो आपको एक भेजेगा नंबर। तो हम अकाउंट नंबर डाल रहे हैं और अगर सही है तो प्रेस if correct, ठीक है, तो प्रेस कर देंगे यहाँ पे। फिर आपका बोलेगा please enter your ten digit mobile number, mobile number डालना है आप। तो मोबाइल नंबर यहाँ पे मैं हाइड कर दे रहा हूँ, अकाउंट नंबर मोबाइल नंबर ये डाल करके फिर आप वही वाला दबाएंगे, प्रेस if correct, ठीक है। तब क्या होगा, एक आपका दोस्तों ये मोबाइल नंबर मैं डाल रहा हूँ, डालने के बाद ये दबा दिया, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब एक जो है आपको पासवर्ड ही बना करके भेज देगा, ठीक है। और उसमें नंबर में नहीं लिखा रहेगा, लिखा रहेगा ऐसे जैसे सिक्स है ना तो एस आई एक्स, सेवन है तो सेवन की स्पेलिंग, एट है तो एट की स्पेलिंग ऐसे लिखा रहेगा। देखिए जैसे मैंने आया है, मैं यहाँ पर आया मेरे में तो मैं हाइड कर दिया हूँ, तो ये मैसेज आ गया। अब इसी को आपको पिन एटीएम मान लेना है, ठीक है, जिसे कि यही पिन मान लेना है, फिर आप पिन चेंज कर दीजिएगा। देखिए हम फिर से डालें कार्ड, यस किए, यहाँ पर यस इसलिए किए, बोला था कि पैसा नहीं है तो कोई बात नहीं है, यस करके आगे हमको प्रोसीड करना है। देखिए लैंग्वेज तो अंग्रेजी इंग्लिश। फिर देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, पहले पिन जनरेट, अब करेंगे बैंकिंग, याद रखिएगा यहाँ पर बैंकिंग करेंगे। और यहाँ पर देखिए पिन चेंज दिया है, पिन चेंज दबाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर बोला है कोई भी दो नंबर जो है आप दबा दीजिए दस से लेकर निन्यानवे के बीच में, तो हम कुछ भी यहाँ पर डाल दिए, बासठ डाल दिए, यस कर दिए। अब यहाँ पर जो करेंट पिन, जो मोबाइल नंबर पे पिन आया है वो आपको दबाना है, ठीक है। तो मोबाइल नंबर पे जो आपका पिन दिया है, जैसे लिखा रहेगा, मैंने बताया कि सिक्स है तो एस आई एक्स, फाइव है तो कुछ भी ऐसे, तो जो पिन है वो डाल दीजिए। और यहाँ पर देखिए न्यू पिन, अब आपको पिन कौन सा बनाना है वो बना लीजिए, तो वो हम दबा रहे हैं, ठीक है, वो हम बना रहे हैं, तो हम बना लिए। अब एक बार और री इंटर करने के लिए कहेगा, जो नया पिन आप बनाए हैं फिर से एक बार और दबा लीजिए, ठीक है, दबा दीजिए। अब इसके बाद आपका पिन जो है बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिख रहा है your transaction is being proceed, अगर यहाँ पर लिख देगा कंप्लीटेड तो समझिए बन गया। तो देखिए ट्रांजैक्शन कंप्लीटेड यहाँ पर लिख चुका है, तो आपका यहाँ पर न्यू एटीएम पिन जनरेट हो चुका है और पिन चेंज भी हो चुका है, ठीक है। पहले जनरेट पिन करेंगे, याद रखिएगा, और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वाले में बैंकिंग करेंगे और फिर पिन चेंज करेंगे, हो जाएगा। Thank you, like share करिए, धन्यवाद।